दोस्तों अगर आप थोड़ा बहुत टेकनोलोजी या फिर बिजनेस के रिलेटेड इंट्रेस्ट रखते हैं तो आपको मालूम होगा कि affiliate marketing क्या होती है तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि affiliate marketing मेरा delete हो गया था फिर उसको recover किया गया वो किस तरह किया गया और वो recover मैंने दुसरा कुछ step follow किया तो उससे मेरा account वापस आ गया तो आज की वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा अगर आप नए है या पूराने है आपके साथ भी हो सकते है तो वीडियो को ज़रूर पर देखना तो hi guys my name is शाही and you watching टेके शाही तो guys सबसे पहले मैं आपको थ ज्यादा आपकी रीच है तो आप वो link लेकर किसी product की वो दूसरे तक भेजते हैं अगर उसने वो link पर क्लिक करके कुछ खरीदा तो आपको 1%, 2%, 10% कमिशन उस product मिलता है और आपको उसके पैसे मिलते हैं तो नए है जो यूटूबर्स है या बाकी जो अभी जिनकी ज्यादा बड़ी पहुंच नहीं है वो link affiliate marketing यूज़ करके अगर उनका channel monetize नहीं हो तो इससे भी पैसा वो लोग कमा सकते हैं मैंने इसके बारे में एक वीडियो में बताया उपर आपको मिल देख सकते हैं तो यह होता है affiliate marketing लेकिन affiliate marketing करते वक्त आपको बहुत चीज़े ध्यान में follow करने परते हैं और कुछ आपको steps दे जाते हैं उसके करने के बाद आपका account accept हो जाता है तो Amazon की मैं बात करूँ क्योंकि मेरा Amazon का affiliate account है उसकी बात करूँ तो उसमें आपको 180 days के अंदर 3 orders आपको बेचना है उसके बाद आपका account activate होगा ऐसा मेरे साथ हुआ था और YouTube पे मैं ब Amazon पे हैं और affiliate account holder है मेरी तरह तो आप क्या सोचेंगे कि आपका account जल्दी activate होने है आप दूसरी दूसरी चीज़े अपने link से दूसरे को बोलें कि मेरे address पर यह link order करके बेच दे मुझे चाहिए ताकि आपके तीन order मुकमल हो जाए और आपका affiliate account activate हो जाए तो आपको अगर ऐस आपको account delete कर सकता हैं दूसरी बात है कि आप एक ही account से बार बार order ना करें कुछ चीज़ अगर आपको कुछ चीज़ चाहिए भी या आपके किसी friends को गरें को चाहिए तो एक ही account से ना करें बलकि आपके बहुत सारे friends होगे रिलीटिव से हैंगे उनको बोलना कि मैं एक link है म बार बार कुछ order करें और Amazon को शक हो गया तो भी आपका account वो delete कर सकता है और आपके account को एक्टिवेट नहीं करेगा अगर इस तरह की वीडियो से आपको और चाहिए तो टेकी शाहिए हमारे चैनल को जरूर अभी सब्सक्राब करें बेल आगउन प्रेस करें ताके future में आप भी वीडियो मिसना तिसरी बाद जो मुझे समाज में आई वो यह है कि affiliate Amazon को जो account है उसमें आप क्या करना कि आपके जो link से वो बार बार निकाल कर किसी को whatsapp पे messenger पे ऐसे नहीं बेजना बलकि उससे के बदल क्या करना अगर उसको कुछ चीज चाहिए और बोलना कि मुझे य पाड़ अगरा कर रहा है और cheating करके यह पैसा कमाना चाहता है लेकिन आपके friends को अगर कोई चीज चाहिए जो आपने जिसके वीडियो नहीं बनाए और अपने description में वो link नहीं दिये तो उसको बोलिए कि वो link जो उसको product चाहिए वो कौँसा चाहिए आप search करके उसका link निका नहीं आप main बात करते हैं कि अगर आपका account delete हो गया तो आप क्या-का step ले सकते हैं अपने affiliate account को बनाने के लिए तो पहला जो step होगा वो यह होगा कि आप Amazon को mail कर सकते हैं कि मेरे account में कुछ problem आ रहे है कुछ दिक्कत आ रहे है और मेरा affiliate account यह बंद हो गया या कुछ work नहीं कर आप कर सकते हैं लेकिन इसमें बहुत कॉम possibility है कि Amazon आपको reply देगा क्योंकि अगर आप छोटे content creator है तो आप Amazon आपको अतना ध्यान नहीं देता है बलके कुछ-कुछ option आपको मिलते भी नहीं है उनसे direct contact करने तो आपको इसमें बहुत कम ही reply आने का chances है दूसरे step अपने सकते है ये I know कि बहुत ही दिक्कत वाली बात है ये कि आपके कभी पैसे भी चले जाएंगे जो पहले आपको मिले थे लेकिन दूसरा option आपको यह होगा कि आप नया affiliate account बनाए और उस पर आप अच्छी तरह और honest लिए उस पर काम करें ताकि आपको जो जो आप पहले दिक्कत आई उसको सब छोड़के आप अच्छी तरह उस account को चला सकें तिसरा जो step है जो मैंने खुद किया कि आप अपने affiliate account को आपके दोस्त या दूसरा कोई अगर आपका partner है तो उसके account के साथ आप marriage कर सकते हैं मैंने भी ऐसे किया मेरा दूसरा friend है तो उसने मुझे यह बताया कि ऐसा हो सकता है तो आप क्या करें उसके account से बोले कि वो आपको भी अपना partner बना ले तो दोनों मिलके एकी account चला सकते हैं वहाँ वो login करेगा तो उसको भी दिखेगा आप यहाँ लोgin करेगा तो यहाँ आपको भी दिखेगा फिर उसके बाद जो पैसा कमाते है वो आप आपस में शेर कर सकते हैं उसका कुछ भी कर सकते हैं 50-50, 75, 25% कुछ भी कर सकते हैं और इस तरह आपका जो पहले का Amazon account उसी नाम पर आपको मिल जागा लेकिन इसमें भी पैसा वगरा नहीं होगा क्योंकि मेरा जो account एक्टिवेट हो गया वहाँ वाला account लेकिन इसमें मुझको पैसा न दुबारा उन लिक्स को हटा कर आपको दूसरा product सेर्च करकर दूसरा नए नए लिंक डालना पड़ेगा क्योंकि अगर आपको जो account डिलीट हो गया है और आपकी उसी account के links उस video के description में है तो अगर कोई description में जाकर उस link को click करेगा तो उसको products नहीं देगेगा और page unavailable बताए नहीं थी ओमिए करता हम वीडियो पसंद आए वीडियो पसंद आए लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें and I will see you guys in the next video